Subscribe कीजिए M A classes channel को और बेल आइकॉन दबाइए लेटेस्ट अपडेट के लिए।
Hello friends, YouTube channel M A classes के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं सुनील कुमार। ये Probability Theory का सिक्स्थ वीडियो है। इसके पहले मैं फाइव वीडियोज Probability Theory का अपलोड कर चुका हूं। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से उसको जा करके देख सकते हैं। इस वीडियो में मैं बात करूंगा Addition Theorem on Probability से रिलेटेड कुछ और थ्योरम को, और साथ में मैं बताऊंगा उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन को भी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को भी ऑन कर लीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आपको मिलते रहे। मैं इस चैनल में मैथमेटिक्स का ही वीडियो लेकर के आता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। फ्रेंड्स, सबसे पहले इस थ्योरम को देखिए। ये थ्योरम क्या है कि let A and B be two events associated to a random experiment. कोई भी हम लोग दो इवेंट ए और बी लेते हैं किसी भी रैंडम एक्सपेरिमेंट से associated, then P of A bar intersection B, ये क्या बताता है? ये बताता है probability of non occurrence of A and occurrence of B, यानी कि ए घटना नहीं घटेगा लेकिन बी घटना घटेगा। तो इसका Probability हम लोग कैसे निकालेंगे? Probability of B minus probability of A intersection B. ये बी के Probability में अगर ए इंटरसेक्शन बी का Probability सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो इसका Probability निकल जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पर probability of A intersection B bar is equal to एक फॉर्मूला है P of A minus P of A intersection B, और एक ये formula probability of A intersection B bar union A bar intersection B is equal to probability of A plus probability of B minus two times of probability of A intersection B. तो ये तीनों थ्योरम को पहले सबसे पहले हम लोग प्रूफ करते हैं। ये दोनों बिल्कुल सेम है, मैं फर्स्ट वाला को प्रूफ करके बता रहा हूँ, सेकेंड आप लोग खुद कीजिएगा, और ये दोनों का सम कर देने पर ये थर्ड आ जाएगा। तो पहले फर्स्ट का प्रूफ देखिए। सपोज कीजिए वेन डायग्राम यहाँ पर देख रहे हैं आप। सपोज कीजिए ये पूरा एक सिंपल स्पेस है एस, और वहाँ पर हम लोग दो इवेंट ले रहे हैं, एक ए इवेंट है और एक इवेंट बी है। अब ये जो पोर्शन है ये क्या बता रहा है, सिर्फ ये वाला पोर्शन की मैं बात कर रहा हूँ। ये जो आप पोर्शन देख रहे हैं तो ये पोर्शन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये बता रहा है A intersection B bar, A intersection B bar. B bar क्यों, यह ध्यान दीजिएगा। बी बार का मतलब क्या हो गया, बी के बाहर वाला पूरा एलिमेंट, बी के बाहर, बी बार मतलब not be, यानी बी के बाहर में जितना भी एलिमेंट है वो सभी बी बार में आ जाएगा। तो बी बार और ए का कॉमन एलिमेंट कौन सा है, ए का और बी बार का कॉमन एलिमेंट आप ये देख रहे हैं, यही ए और बी बार का कॉमन एलिमेंट है।
देखिए ये जो एलिमेंट है वो ए में भी है और बी के बाहर भी है, बी के अंदर नहीं है, बी के बाहर भी है, और कहाँ पर है, ए में है। तो ए और बी बार का ये इंटरसेक्शन हो गया। बिल्कुल ऐसे ही ये जो पोर्शन है, ये वाला पोर्शन, ये पोर्शन मैं इधर से इसको सेट करता हूँ, तो ये जो पोर्शन है ये कौन सा पोर्शन होगा ज़रा सोचिए। और देखिए ये हो जाएगा A bar intersection B. A bar मतलब ए के बाहर है ये, और किस में है, बी के अंदर है। तो ए बार और बी का इंटरसेक्शन हो गया, और ये कौन सा पोर्शन हो जाएगा, ए इंटरसेक्शन बी हो जाएगा। ये जो बीच में बच रहा है वो ए इंटरसेक्शन बी हो जाएगा। तो देखिए since A intersection B and A bar intersection B are mutually exclusive event. देखिए कौन कौन से इवेंट के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। ए इंटरसेक्शन बी मतलब ये वाला, ये वाला जो पोर्शन है ए इंटरसेक्शन बी, और ए बार इंटरसेक्शन बी मतलब इधर वाला जो पोर्शन है ये वाला ए बार इंटरसेक्शन बी। तो ये दोनों म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है क्योंकि कोई भी दो कॉमन, कोई भी कॉमन एलिमेंट ये दोनों में नहीं है। तो ए इंटरसेक्शन बी और ए बार इंटरसेक्शन बी दोनों म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट है, और ऐसा है कि दोनों का यूनियन अगर कर दीजिए तो ये पूरा बी हो जाएगा, such that B is equal to A intersection B union A bar intersection B हो जाएगा। ये आप इसका और इसका दोनों का यूनियन कर दीजिए तो कंप्लीट बी इवेंट आ रहा है। अब दोनों का Probability लगा दीजिए, तो probability of B is equal to, इधर भी हम मैं Probability लगा रहा हूँ, A intersection B union A bar intersection B. अब क्या कीजिए, ये यूनियन है तो यूनियन में इसके पहले वाला वीडियो में बता चुका हूँ कि अगर दो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट रहे ए और बी, तो दोनों के Probability, दोनों के यूनियन का Probability होता है P of A plus P of B. अगर ए और बी म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट रहे तो इसके यूनियन का Probability निकालने का फॉर्मूला होता है probability of A plus probability of B, यानी ए और बी दोनों के Probability का सम कर देते हैं। तो यहाँ पर भी यूनियन है और ये दोनों म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है। क्यों म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है? क्योंकि कोई भी दोनों में कोई कॉमन एलिमेंट नहीं है। तो यूनियन है तो दोनों का Probability लग करके उसका सम हो जाएगा, यानी कि ये क्या हो जाएगा, आप इसको लिख सकते हैं ऐसे कि probability of A intersection B plus probability of A bar intersection B. अब देखिए इसको आप इधर ले आइए और ए इंटरसेक्शन बी बार का Probability निकाल लीजिए, तो ये इधर आकर के माइनस हो जाएगा। तो देखिए मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, तो therefore probability of A bar intersection B is equal to क्या होगा, probability of B यहाँ पर देखिए Probability ऑफ बी, और ये इधर ले आएंगे तो ये इधर आकर के नेगेटिव हो जाएगा, तो minus probability of A intersection B. तो फर्स्ट यही था रिजल्ट। और ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ये रिप्रेजेंट करता है सिर्फ बी घटना घटने का Probability को बताता है। देखिए ए बार इंटरसेक्शन बी मतलब ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन सिर्फ बी है, इसमें ए भी इंक्लूड नहीं है। ए इंटरसेक्शन बी को हटा दिया गया, मतलब ए वाला पोर्शन को हटा दिया गया, तो सिर्फ बी में जो एलिमेंट बच रहा है, मतलब ए को छोड़ करके ओनली बी में, तो ओनली बी में जो एलिमेंट बच रहा है वो ए इंटरसेक्शन बी है, sorry A bar intersection B है। तो ये जो लिख रहे हैं P A bar intersection B, ये बताता है probability of occurrence of only event B, सिर्फ बी घटना घटने का Probability बताता है, उसमें ए घटना इंक्लूड नहीं होगा। तो इसका Probability निकालने का ये फॉर्मूला हो गया कि बी में से ए इंटरसेक्शन बी के Probability को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो इसका Probability निकल जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही आप इस रिजल्ट को प्रूव कर सकते हैं। अब देखिए इसको कैसे प्रूव करते हैं, तो देखिए ए इंटरसेक्शन बी बार और ए बार इंटरसेक्शन बी ये दोनों म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, तो इसी का यहाँ पर यूनियन का Probability निकालना है। तो देखिए मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ सेकेंड नंबर थर्ड नंबर को प्रूव करने के लिए probability of A bar intersection B union A intersection B bar. अभी मैं बता चुका हूँ कि ये दोनों म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है और म्यूचुअली एक्सक्लूसिव रहे और उसका यूनियन रहे तो इसका कैसे निकालते हैं Probability, दोनों का Probability का सम हो जाता है, इसका Probability और P A intersection B bar का Probability. अब इसका Probability का फॉर्मूला मैं अभी लिख चुका हूँ, तो इसका होता है P of B minus P of A intersection B. बिल्कुल ऐसे ही इसका Probability होगा probability of A minus probability of A intersection B, second number में ये है। तो ये कितना आ गया probability of A plus probability of B, और ये दोनों सेम है तो minus two times of probability of A intersection B. तो ये थर्ड रिजल्ट भी प्रूफ हो गया। तो इस तरीके से ये तीन रिजल्ट है जो ग्रेजुएशन में पूछा जाता है इस थ्योरम को प्रूफ करने के लिए। तो चलिए बढ़ते हैं अब हम लोग आगे। अब इस क्वेश्चन को देखिए, ये क्वेश्चन क्या कहता है, A and B are two non mutually exclusive event. दो इवेंट है नॉन म्यूचुअली, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है ये। और ए का Probability वन बाई फोर दिया हुआ है, बी का Probability टू बाई फाइव दिया हुआ है, और ए यूनियन बी का Probability वन बाई टू दिया हुआ है। तो निकालना है ए इंटरसेक्शन बी का Probability और फिर निकालना है probability of A intersection B bar का। तो चलिए देखिए कैसे निकालते हैं, इसका सॉल्यूशन क्या होगा। सबसे पहले यहाँ पर दिया हुआ है we have Probability of A it is equal to one by four and probability of B it is equal to two by five. Also it is given that probability of occurrence of A union B is equal to one by two. ये तीन चीज़ दिया हुआ है। तो Addition theorem of probability हम लोग लगाते हैं by addition theorem on probability. तो Addition theorem on probability से हम लोग लिख सकते हैं कि P A union B is equal to P of A plus P of B minus P of A intersection B. तो इसी फॉर्मूला में हम लोग पुट करते हैं, ए यूनियन बी का Probability वन बाय टू है, ए का Probability वन बाय फोर है, बी का Probability टू बाय फाइव है, minus P of A intersection B. आप इसको इधर ले आइए, that is P of A intersection B is equal to ये one by four plus two by five minus one by two. ये तीनों को एल सी एम लेकर के ऐड कर दीजिए तो यहाँ पर एल सी एम ट्वेंटी आ रहा है, फोर फाइव जा ट्वेंटी और फाइव फोर जा ट्वेंटी, फोर टू जा एट और माइनस यहाँ पर टेन हो जाएगा। तो इसका कैलकुलेशन करने के बाद आ रहा है eight plus five thirteen minus ten three divided by twenty. तो ये निकल गया ए इंटरसेक्शन बी का Probability. और फिर अब निकालना है हम लोग को ए इंटरसेक्शन बी बार का Probability, एक ये भी निकालना है। तो मैं अभी जस्ट इसका फॉर्मूला बता चुका हूँ। ये बताता है probability of A minus probability of A intersection B. और अभी यहाँ पर ए इंटरसेक्शन बी का Probability निकाले हैं और ए का Probability दिया हुआ है। ए का Probability है one by four minus A intersection B का थ्री बाई ट्वेंटी। आप इसको एल सी एम लेकर के सब्ट्रैक्ट कर दीजिए तो यहाँ पर फाइव माइनस थ्री यानी it is equal to two by twenty and it is equal to one by ten. तो ये दोनों रिजल्ट निकल गया। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए कि the probability that at least one of the events A and B occurs is zero point six. दो इवेंट है ए और बी, दोनों में से कम से कम एक इवेंट होने का Probability जीरो पॉइंट सिक्स है और if A and B occur simultaneously with probability zero point two और दोनों घटना एक साथ घटने का Probability जीरो पॉइंट टू है। तो निकालना है हम लोग को find P of A bar plus P of B bar. तो देखिए क्या दिया हुआ है, probability that at least one of the events A and B occurs. Probability किसका दिया हुआ है, at least one of the events A and B occurs is equal to कितना दिया हुआ है, जीरो पॉइंट सिक्स है। अब ये क्या रिप्रेजेंट करता है, इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, दोनों घटना में से कम से कम एक घटना घटने का Probability क्या होता है, पी ए यूनियन बी बताता है दोनों में से कम से कम एक घटना घटने का Probability. तो ये इसका जो लिखा हुआ है इसका मीनिंग यही हुआ कि probability of A union B, A union B में से कम से कम एक घटना घटता है दोनों में से, और इसका Probability दिया हुआ है जीरो पॉइंट सिक्स। फिर आगे दिया हुआ है कि साइमल्टेनियसली अकर करने का Probability जीरो पॉइंट टू है, मतलब probability of A and B occur simultaneously, इसका दिया हुआ है Probability zero पॉइंट टू, यानी कि ए और बी दोनों घटना एक साथ कब घटता है, इसका मतलब ए इंटरसेक्शन बी बता रहा है। दोनों घटना घटने का मतलब क्या हुआ कि ए इंटरसेक्शन बी का Probability, और ये दिया हुआ है जीरो पॉइंट टू। अब हम लोग को निकालना है P of A bar plus P of B bar, तो इसके लिए ये फॉर्मूला अप्लाई कीजिए, Addition theorem on probability का formula. We have probability of A union B is equal to probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B, यही फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। तो ए यूनियन बी का Probability जीरो पॉइंट सिक्स हो गया, और आप ये पी ए को लिख जाइए one minus P of A bar, formula है ये, और फिर पी बी को लिख जाते हैं one minus probability of B bar, और इसका Probability जीरो पॉइंट टू दिया हुआ है। तो अब ये क्या कीजिए, आप जीरो पॉइंट सिक्स यहाँ रहने दीजिए, one plus one two, two में जीरो पॉइंट टू उसको सब्ट्रैक्ट करते हैं वन पॉइंट एट माइनस, ये आप दोनों के से माइनस कॉमन ले लीजिए, तो probability of A bar plus probability of B bar हो जाएगा। ये दोनों को आप इधर ले आइए, तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, देखिए P of A bar plus P of B bar is equal to कितना हो जाएगा, इसको हम लोग इधर ले आएंगे, पॉजिटिव हो गया, और ये उधर ले जाते हैं तो one point eight minus zero point six, तो ये दोनों को सब्ट्रैक्ट करने के बाद आ रहा है वन पॉइंट टू, तो यही आंसर हो जाएगा probability of A bar plus probability of B bar का। तो चलिए आप देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन को देखिए, ये card is drawn from a deck of fifty two cards. Fifty two cards का पूरा जो एक ताश का गड्डी होता है उससे एक कार्ड निकाला गया है, प्लेइंग कार्ड जो होता है फिफ्टी टू कार्ड्स का, उससे एक कार्ड निकाला गया है। तो find the probability of getting a king और ये हार्ट और ये रेड कार्ड। एक किंग या फिर एक हार्ट या फिर एक रेड कार्ड निकालने का क्या Probability होगा। एक बादशाह होना चाहिए या एक लाल पान होना चाहिए या फिर वो रेड कलर का कार्ड हो, इसका क्या Probability होगा। तो चलिए देखिए, इसको हम लोग जो तीन इवेंट हैं यहाँ पर किंग, हार्ट और रेड को, इसको तीनों का नाम दे देते हैं। ए कहते हैं event of getting a king, king निकालने का, बादशाह निकालने की घटना को ए मान लिए, हार्ट निकालने के, लाल पान निकालने की घटना को बी मान लिए और रेड कार्ड निकालने की घटना को सी मान लिए। अगर प्लेइंग कार्ड्स में कितने कार्ड होते हैं, कौन कौन से कार्ड होते हैं, अगर उसकी जानकारी नहीं है तो आप कमेंट बॉक्स में आप लिखिए, मैं अगर ज़्यादा संख्या में लोगों का डिमांड होगा तो मैं उससे भी रिलेटेड एक वीडियो बना दूंगा। लेकिन मैं ये मान करके चल रहा हूँ कि आप लोग को प्लेइंग कार्ड्स के बारे में आता है। तो किंग निकालने की घटना को ए मान रहे हैं और हार्ट निकालने की घटना को बी और रेड कार्ड निकालने की घटना को सी मान रहे हैं। तो अब इसका क्या Probability होगा, आप देखिए Probability ऑफ ए, कितने किंग होते हैं प्लेइंग कार्ड्स में? टोटल थर्टीन किंग होते हैं, सॉरी किंग की संख्या फोर होता है, चार बादशाह होता है, एक लाल पान का, एक काला पान का, एक चिड़िया का और एक ईंट का। तो उस चारों में से कोई भी एक निकालना, ये फेवरेबल केसेज हो गया इतना। किंग निकालने की घटना ए ए ए घटना घटने की के फेवर में कितने एलिमेंट होंगे? ए घटना घटने के फेवर में फोर सी वन, क्योंकि चार किंग होते हैं, चार में से कोई भी एक। और टोटल कितने तरीके से निकल सकते हैं? फिफ्टी टू सी वन बा फिफ्टी टू प्लेइंग कार्ड्स होते हैं, उसमें से कोई भी एक निकालना है तो निकालने का तरीका फिफ्टी टू सी वन होगा। तो फोर सी वन का वैल्यू फोर और फिफ्टी टू सी वन का वैल्यू फिफ्टी टू, यानी कि ये आ रहा है वन बाय थर्टीन। इसी तरीके से बी घटना घटने का क्या Probability होगा? ये एक हार्ट निकालने का घटना है बी, तो हार्ट मतलब लाल पान हो गया, तो लाल पान कितना होता है? थर्टीन लाल पान होता है। तो तेरह में से कोई भी अगर एक निकाल लेते हैं तो ये बी घटना घट जाएगा। और टोटल sample space में कितने एलिमेंट आएंगे? फिफ्टी टू सी वन, यानी कि थर्टीन सी वन का वैल्यू थर्टीन और divided by fifty two C one का वैल्यू फिफ्टी टू, ये कैंसिल होकर के वन बाई फोर। अब देखिए P of C is equal to क्या होगा, एक रेड कार्ड निकालने की घटना का Probability निकाल रहे हैं तो टोटल छब्बीस रेड होता है, थर्टीन हार्ट और थर्टीन डायमंड, तेरह लाल पान होता है, तेरह ईंट होता है, तो टोटल छब्बीस कार्ड होता है रेड। तो छब्बीस में कोई भी अगर एक निकाल लेते हैं तो सी घटना घट जाएगा और इसके टोटल केसेज हो जाएगा फिफ्टी टू सी वन, तो ये आ रहा है ट्वेंटी सिक्स बाई फिफ्टी टू यानी कि वन बाई टू। अब हम लोग इसका सभी का इंटरसेक्शन निकालते हैं, ए इंटरसेक्शन बी। अब ए इंटरसेक्शन बी का मतलब क्या हो गया कि किंग भी होना चाहिए और हार्ट भी होना चाहिए। तो लाल पान का बादशाह, लाल पान भी होना चाहिए और बादशाह भी होना चाहिए। तो लाल पान का बादशाह निकलने पर ही ये दोनों घटना घट सकता है, ए और बी, यानी कि किंग और लाल पान भी होना चाहिए। तो लाल पान का बादशाह मात्र एक होता है, तो एक में से कोई भी एक निकाल लेंगे और टोटल फिफ्टी टू सी वन होगा, तो ये आ जाएगा वन बाई फिफ्टी टू। इसी तरीके से पी बी इंटरसेक्शन सी निकालते हैं, तो बी इंटरसेक्शन सी मतलब लाल पान भी होना चाहिए और रेड भी होना चाहिए। तो कितने ऐसे लाल पान हैं जो रेड भी हैं, तो तेरह जो लाल पान होता है वो रेड भी होता है, तो इसके लिए थर्टीन ऐसा होगा जो दोनों में होगा, लाल पान भी होगा और रेड भी होगा, क्योंकि तेरह लाल पान होता है जो रेड भी होता है। तो thirteen C one divided by fifty two C one, यानी कि ये आ जाएगा थर्टीन बाई फिफ्टी टू, तो ये वन बाई फोर हो गया। अब हम लोग फिर आगे बढ़ते हैं और निकालते हैं पी सी इंटरसेक्शन ए। तो सी इंटरसेक्शन ए मतलब क्या हो गया, सी घटना भी घटना चाहिए और ए भी।
यानी कि वो लाल पान भी होना चाहिए और बादशाह भी होना चाहिए। तो कितने ऐसे कार्ड होते हैं जो लाल पान और बादशाह होते हैं? तो दो कार्ड होंगे जो लाल पान भी होगा और बादशाह भी होगा। कौन कौन? एक लाल पान का बादशाह और एक ईट का बादशाह, एक डायमंड का और एक हार्ट का। तो डायमंड और हार्ट दोनों का जो बादशाह होगा वो रेड भी होगा और किंग भी होगा, यानी इसके फेवर में टू सी वन और divided by total fifty two C one, यानी कि टू बाई फिफ्टी टू, यानी कि वन बाई ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा। अब फिर निकालते हैं P A intersection B intersection C, यानी तीनों चीज़ होना चाहिए, किंग भी होना चाहिए, हार्ट भी होना चाहिए, रेड भी होना चाहिए। तो कौन से कार्ड है या कितने कार्ड ऐसे होते हैं जो तीनों चीज़ होगा? ये सिर्फ लाल पान का बादशाह जो होगा वो तीनों चीज़ होगा, बादशाह भी हो जाएगा, लाल पान भी हो जाएगा और वो रेड भी हो जाएगा। तो मात्र एक ही कार्ड ऐसा होता है जो लाल पान का बादशाह होगा और रेड भी होगा, लाल पान भी हो जाएगा और बादशाह भी हो जाएगा। तो वन सी वन और टोटल हो जाएगा fifty two C one sample space में, तो वन बाई फिफ्टी टू। अब हम लोग को निकालना है रिक्वायर्ड Probability, जो निकालना है रिक्वायर्ड Probability, ये क्या होगा? देखिए रिक्वायर्ड Probability में कहता है कि जो हम लोग को Probability निकालना है किस घटना का निकालना है, या तो किंग होना चाहिए या हार्ट होना चाहिए या रेड होना चाहिए। तो तीनों में से कोई भी एक होना चाहिए। और लगा हुआ है तो और अगर लगा हुआ रहे तो यूनियन होता है, A union B union C का Probability निकालना है। और इसका formula addition theorem और Probability में मैं बता चुका हूँ। तो इसका फार्मूला होता है P of A plus P of B plus P of C minus P of A intersection B minus P of B intersection C और minus P of C intersection A और फिर प्लस हो जाता है P of A uni intersection B intersection C. सभी का वैल्यू मैं लिख चुका हूँ यहाँ पर। ए का Probability मैं अभी लिखा हूँ, ए का Probability वन बाय थर्टीन है। फिर बी का Probability मैं पुट करता हूँ, बी का Probability वन बाय फोर है। फिर सी का Probability पुट करता हूँ, इसका Probability वन बाय टू है। फिर मैं इसका probability A intersection B का भी लिख चुका हूँ वन बाय फिफ्टी टू और फिर इसके बाद बी इंटरसेक्शन सी का भी वन बाय फोर है, माइनस में है माइनस वन बाय फोर और इसका भी निकाल चुका हूँ सी इंटरसेक्शन ए का वन बाय ट्वेंटी सिक्स और ये प्लस में है वन बाय फिफ्टी टू। तो ये कैलकुलेशन करके आप देख सकते हैं इसका आएगा सेवन बाय थर्टीन। तो यही रिक्वायर्ड Probability निकल गया। तो फ्रेंड्स ये मैं आज Addition Theorem से रिलेटेड कुछ और थ्योरम को बताया हूँ और कुछ क्वेश्चन को भी बताया हूँ। अगर वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें और Probability का और भी वीडियो मैं अपलोड कर किया हूँ उसको भी आप देख सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए अगर पसंद आता है तो, और फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.